अस्सलाम वालेकुम, welcome to shab in kitchen. आज हम बनाने जा रहे हैं Chicken Kandi Kabab. बहुत ज़बरदस्त रेसिपी है ये। आप इसे दावतों में एज अ starter बना सकते हैं, सबको बहुत पसंद आती है। हमारे घर में सबकी फेवरेट है ये। यहाँ पर हमने चिकन के दो ब्रेस्ट पीस लिए हैं और इसे अच्छे से वॉश करके इसे छोटे छोटे क्यूब में कट करके रखा है। अब हम यहाँ पर एक मिक्सिंग बॉल ले लेते हैं और उसमें हमारी चिकन वॉश की हुई चिकन हम डाल देते हैं। फिर हम लेंगे क्रीम, या आप कोई भी ब्रांड की क्रीम ले सकते हैं, ये आपकी अपनी चॉइस है। फिर हम लेते हैं क्रीम चीज़। आपके पास क्रीम चीज़ ना हो तो कोई बात नहीं, आप क्रीम की क्वांटिटी डबल कर दें। फिर हम लेंगे कर्ड, हमारी टू टेबलस्पून कर्ड लेंगे, अच्छे से बीट की हुई है दही ये हमारी। फिर इसके अंदर डालेंगे हम green chilli, half tablespoon हम डालेंगे black pepper, half tablespoon white pepper, kasuri methi दो पिंच फ्लेवर के लिए, जिंजर गार्लिक पेस्ट, सॉल्ट आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं, लेमन जूस, ऑयल डालेंगे हम फॉर शाइनिंग के लिए, ताकि चिकन हमारी अच्छे से शाइन करे। इसके अंदर हम मैरिनेट करके चिकन को ओवरनाइट भी छोड़ सकते हैं या मैक्सिमम हम या थर्टी मिनट्स या ट्वेंटी मिनट्स के लिए हमें छोड़ना है ताकि चिकन के अंदर अच्छे से फ्लेवर आ जाए। चिकन को हम मैरिनेट करके रख देते हैं थर्टी मिनट के लिए। थर्टी मिनट बाद आप आपसे मिलते हैं। यहाँ पर हमने दो अंडे लिए हैं, ब्रेड क्रम्स लिया है। हमारी चिकन को हम स्क्वायर्स में लगा देते हैं। मेरे पास बड़े बड़े स्क्वायर्स थे, आपके पास अगर छोटे हैं तो छोटे में बनाएं। यहाँ पर चिकन के एक एक स्क्वायर्स में मैं चार चार पीसेस डालूंगी ताकि चिकन को ओवर क्राउड नहीं ना करेंगे, ताकि चिकन हमारी गल जाए अच्छे से। ये चिकन को हम स्क्वायर्स में लगा देते हैं। इस पॉइंट पे आप चिकन को फ्रीज़ भी कर सकते हैं। आप चिकन को स्क्वायर्स में लगा दें और फिर ब्रेड क्रम में आप डिप कोट करके आप फ्रीज़ कर दें। जब भी आपका दिल चाहे आप निकाले, अंडे में डिप करें और फ्राई करके सर्व करें। अब हमारी यहाँ पर चिकन स्क्वायर्स में लग रही है। एक तरफ हमने ऑयल हीट अप करने के लिए रख दिया है अपने पैन में, ताकि हमारा ऑयल भी साथ साथ में गर्म हो सके। अब ऑयल की को हम ज़्यादा गर्म नहीं करेंगे, थोड़ा माइल्ड ही रखेंगे ताकि हमारी चिकन भी अच्छे से गल जाए और जले ना। अब यहाँ पर चिकन को हम अच्छे से कोट कर लेते हैं ब्रेड क्रम्स में, ताकि चिकन का कोई भी पार्ट वेट ना रहे। अच्छे से कोट कर लेंगे और चिकन को प्रेस कर करके हम ब्रेड क्रम्स में कोट करेंगे। और इस ये कोट करने के बाद आप फ्रीज़ करके रख सकते हैं, अगर आप रखना चाहें तो डब्बे में भर करके रख दें। अब हमारा ऑयल भी गर्म हो चुका है। अब हम अपनी फ्राइंग की तरफ चलते हैं। यहाँ पर हमने अंडे अच्छे से फेंट के ले लिए हैं। अब चिकन को इसमें डिप करके हम ऑयल में फ्राई करते हैं।
देखिए ऑयल हम चिकन को अंडे में फ्राई डिप करके हमने फ्राई किया है। ऑयल हमारा ज़्यादा गर्म नहीं है, हल्का सा गर्म है, ताकि हमारी चिकन भी अच्छे से गल जाए और उसका कलर भी डार्क ना हो। हमें लाइट गोल्डन कलर चाहिए। ये हमने ऑयल में चिकन डाल दी है। अब इसे हम बिल्कुल हाथ नहीं लगाएंगे, बिल्कुल थोड़ी देर इसे हम छोड़ देते हैं, फिर कलर आने के बाद हम फिर टर्न करेंगे। यहाँ पर हमारी चिकन अच्छे से हो रही है, फ्राई हो रही है, कलर भी बड़ा खूबसूरत आया है माशाल्लाह। अब हम चिकन को देखते हैं कैसी हो रही है। चिकन हमारी हो चुकी है अच्छे से, अब हम इसे निकाल लेते हैं। आप इसे मिंट की चटनी से और लेमन वेजेस से और क्यूकम्बर से सर्व कर सकते हैं। हमारी चिकन तैयार है, बड़े खूबसूरत लग रही है। आप खाएं, फैमिली में सबको खिलाएं और हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। टिल।